नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और मेरे चैनल RPSC A2Z पर। Reet के लिए एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है और हाईकोर्ट के फैसले के बाद ये खबर निकलकर सामने आई है। बोहरा नाम के किसी व्यक्ति ने Reet में विषयों से संबंधित एक याचिका लगा रखी थी। वो याचिका ये थी कि अगर किसी विद्यार्थी के Reet में अगर इंग्लिश सब्जेक्ट है तो वो सब्जेक्ट उसके बीएड में भी होना चाहिए और बीए में भी होना चाहिए, और अगर Reet में हिंदी सब्जेक्ट है तो बीए और बीएड में भी हिंदी सब्जेक्ट होना चाहिए। इस संबंध में हाई कोर्ट की डबल बेंच ने एक बहुत ही अहम फैसला सुनाया है और क्या फैसला दिया है वो मैं आपको बताता हूँ। ये जी राजस्थान का एक ट्वीट है, ऑफिशियल न्यूज़ है, ये आप देख सकते हैं। तृतीय श्रेणी अध्यापक भर्ती 2017 लेवल 2 मामला, भर्ती में तीन स्तर पर देखे विषय, स्नातक बीएड और Reet में संबंधित विषय, बीएड में नहीं भर्ती विषय वे नहीं पात्र। छात्र के पास स्नातक के कोई भी दो विषय हैं उनको नहीं हटाया जाएगा पद से, न्यायाधीश मनीष भंडारी ने दिए आदेश। मनीष मोहन बोहरा ने की थी याचिका। तो ये आप देख सकते हैं कि तीन स्तर पर विषय देखे जाएंगे कि मतलब ग्रेजुएशन में भी हो, बीएड में भी हो और Reet में भी हो, तभी आप उस विषय के लिए पात्र होंगे। और अगर आपके पास स्नातक के किसी दो विषयों में से Reet में एक विषय भी है तो भी आप एलिजिबल होंगे, पात्र रहेंगे। So it's a big news for today. Please like and subscribe. Thank you so much.